गणपति बाप्पा मोरिया, मंगल मूर्ति मोरिया। तो हाँ, गणपति बाप्पा सबके वहाँ आ ही गए होंगे, तो हमारे यहाँ भी गणपति बाप्पा आ गए हैं। तो आज हम बनाएंगे गणपति बाप्पा के फेवरेट लड्डू। तो आज हम बनाने वाले हैं चूरमा के लड्डू। ये लड्डू खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं और बनाने में बहुत ही ईजी। तो चलिए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। चूरमा के लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए गेहूं का आटा। तो ये दरदरा आटा मैंने लिया है। अगर आपके घर पे चक्की है तो आप ये आटा घर पे भी पीस सकते हो, अगर नहीं है तो बाहर मार्केट में चक्की पे ये आटा आपको इजीली मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने दो कप गेहूं का दरदरा आटा लिया है, छोटी वाली सूजी ली है वन फोर्थ कप और बेसन लिया है वन फोर्थ कप। और अब उसके अंदर मैंने डाला है ऑयल। ऑयल का मेजरमेंट रहेगा यहाँ पे वन थर्ड कप। पहले मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला और उसको अच्छे से मिक्स कर लिया, लेकिन मुझे थोड़ा सा कम लगा तो मैंने बाद में फिर से थोड़ा सा ऑयल ऐड किया और उसको अच्छे से मिक्स कर लिया। तो यहाँ पे तकरीबन हमें वन थर्ड कप जितना ऑयल चाहिए। आटे को अच्छे से मसल के मिक्स कर लेना है। और ये देखिए, जब हम उसको मुट्ठी में लें तो बिखरना नहीं चाहिए, ऐसे जुड़े रहना चाहिए। अगर आपका आटा बिखर रहा है तो थोड़ा सा ऑयल और ऐड करना है। अब हम आटे को गूंथ लेंगे। तो यहाँ पे आटा गूंथने के लिए हमें चाहिए गुनगुना पानी। यहाँ पे हम ठंडे पानी का यूज़ नहीं करेंगे। यहाँ पे हमने दरदरा आटा लिया है तो हम गुनगुना पानी लेंगे तो आटा अच्छे से गूंथ जाएगा। तो यहाँ पे हमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते जाना है और आटा गूंथते जाना है। हमें यहाँ पे सख्त आटा चाहिए तो हम थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे। एकदम से पानी डालेंगे तो हमारा आटा लूज हो जाएगा और अगर आटा हमारा लूज हो गया तो हमारे लड्डू परफेक्ट नहीं बनेंगे, अंदर से चिकने रहेंगे। तो यहाँ पे हम एकदम सख्त आटा गूंथेंगे तो थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे और आटा गूंथते जाएंगे। आटा गूंथने में थोड़ी सी मेहनत लगने वाली है क्योंकि हमें सख्त आटा गूंथना है तो थोड़ी सी मेहनत तो लगेगी और मेहनत का फल हमेशा मीठा होता है। तो अगर आपको फल मीठा चाहिए तो थोड़ी सी मेहनत तो करनी ही पड़ेगी। तो ये देखिए हमारा आटा ऑलमोस्ट रेडी होने वाला है। तो मैंने थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके आटा गूंथ लिया है। यहाँ पे मुझे तकरीबन आधा कप जितना पानी लगा है। आटा गूंथ के एकदम रेडी है और अब उसको ढककर पाँच से दस मिनट हम उसको रेस्ट करने के लिए रख देंगे। कोई भी आटा हो उसको रेस्ट देना बहुत ही ज़रूरी है, तो पाँच से दस मिनट उसको रेस्ट देंगे और उसके बाद आगे का प्रोसेस हम स्टार्ट करेंगे। तो ये देखिए पाँच से दस मिनट हो चुके हैं और हमारा आटा एकदम रेडी है लड्डू बनाने के लिए। इस आटे से हम दो तरह से लड्डू बना सकते हैं, एक तो ऑयल में फ्राई करके बना सकते हैं और दूसरा तवे पे सिक के। तो आज हम दूसरे वाले तरीके से लड्डू बनाएंगे। तो सबसे पहले हमें थोड़ा सा आटा ले लेना है और उसे मसल मसल के इस तरह एक लोई बना लेंगे। आटा थोड़ा सख्त है तो हमें थोड़ा सा जोर लगाना पड़ेगा, लेकिन बन जाएगा। तो ये हमारी लोई रेडी है। अब उसको बेल लेंगे। तो इसको बहुत ही पतला नहीं बेलेंगे, थोड़ा सा मोटा रखेंगे। भाखरी को पतला रखेंगे तो सिकते समय वो ज़्यादा कड़क हो जाएगी और हमारे लड्डू भी कड़क बनेंगे, एकदम सॉफ्ट नहीं बनेंगे। तो इसीलिए भाखरी को थोड़ा सा मोटा रखना है। तो ये देखिए इस तरह इतना भाखरी को मोटा रखना है। अब उसको हम सेक लेंगे। तो एक तवे पर मैंने थोड़ा सा घी लगा लिया है और उसको पहले ही मैंने गर्म करने के लिए रख दिया था और अब इसके ऊपर हम भाखरी को सेक लेंगे।
तवा अच्छे से गर्म हो जाए फिर इसके ऊपर रखेंगे भाखरी और उसको सेक लेंगे। तो भाखरी को हम दोनों तरफ से सेकेंगे, एक तरफ से सिक जाए फिर उसको पलट के दूसरी तरफ भी हम अच्छे से सेक लेंगे और फिर इस तरह से उसको दबाते हुए सेक लेना है। अगर आपके पास इस तरह का टूल नहीं है तो आप कपड़े से भी उसको सेक सकते हो। तो ये देखिए इस तरह का गोल्डन ब्राउन हमें सेकना है। हम फ्लेम ज़्यादा हाई नहीं रखेंगे, हम मीडियम टू लो फ्लेम पे इसको सेक लेंगे। इस तरह दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन हमें इसको सेक लेना है। तो ये देखिए इस तरह मैंने सारी भाखरी को सेक लिया है। भाखरी एकदम ठंडी हो जाए फिर उसको पीसेस में कट कर लेना है। तो हमें एकदम छोटे छोटे पीसेस नहीं करने हैं, थोड़े बड़े बड़े पीसेस होंगे तो भी चलेंगे। तो इस तरह सारी भाखरी के पीसेस हम कर लेंगे। तो ये देखिए सारी भाखरी को मैंने तोड़ लिया है और अब उसको पीस लेना है। तो एक मिक्सर जार लेंगे और उसके अंदर डाल देंगे ये सारी भाखरी और अब उसको पीस लेना है। तो हमें उसको एकदम बारीक नहीं पीसना है, थोड़ा सा मोटा ही रखेंगे। तो ये देखिए भाखरी को मैंने पीस लिया है और उसको इतना दरदरा रखेंगे, जितना मैं आपको दिखा रही हूँ उतना ही दरदरा रखना है। ज़्यादा बारीक भी नहीं रखेंगे और ज़्यादा मोटा भी नहीं रखेंगे। अब इसके अंदर ऐड करेंगे इलायची पाउडर। तो यहाँ पे इलायची पाउडर मैंने एक चम्मच लिया है और एक छोटी कटोरी भर के मैंने ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। तो ये मिक्स ड्राई फ्रूट्स हैं। ड्राई फ्रूट आपको जो पसंद हो वो आप ले सकते हो और उसकी क्वांटिटी भी कम ज़्यादा कर सकते हो। और लास्ट में मैंने ऐड किया है खसखस। तो खसखस यहाँ पे मैंने दो चम्मच लिया है और उसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब एक बर्तन लेंगे और उसके अंदर ऐड करेंगे हाफ कप घी और एक कप गुड़। गुड़ को हमें एकदम बारीक चॉप करके लेना है। उसको एकदम बारीक हम उसको काट लेंगे और लेंगे। गुड़ एकदम बारीक होगा तो जल्दी से पिघल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे हमें गुड़ को ज़्यादा नहीं पकाना है। अगर हम गुड़ को ज़्यादा पका लेंगे तो हमारे लड्डू बहुत ही सख्त बनेंगे। तो सॉफ्ट लड्डू बनाने के लिए हम खाली गुड़ को पिघलाएंगे, हमें उतना ही पकाना है जब तक हमारा गुड़ पिघल नहीं जाए। तो ये देखिए हमारा गुड़ पिघल गया है। अब मैंने गैस की फ्लेम बंद कर दी है और अब इसके अंदर डालेंगे आटे वाला मिक्सचर जो हमने पहले रेडी करके रखा था। तो सारा मिक्सचर इसके अंदर ऐड कर देंगे। अब मैंने ये जो बर्तन है उसको फ्लेम से नीचे उतार दिया है और उसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो ये देखिए उसको बराबर से मिक्स कर लेंगे और अब थोड़ा थोड़ा मिक्सचर हाथ में लेके हम उसको लड्डू का शेप दे देंगे। तो बहुत ही इजीली और फटाफट से हमारे ये लड्डू बन जाएंगे। तो ये देखिए मैंने एक लड्डू बना लिया है और अब इसके ऊपर मैंने ये बादाम को बीच में से कट करके उसको घी में थोड़ा सा सेक लिया था, तो वही वाली बादाम मैंने इसके ऊपर रख दी है। तो ये देखिए दिखने में कितना मस्त लग रहा है। तो इस तरह हम सारे लड्डू तैयार कर देंगे। इसके ऊपर मैंने अलग-अलग ड्राई फ्रूट्स लगाए हैं, तो देखने में भी बहुत ही बढ़िया लग रहा है। तो है ना बहुत ही आसान रेसिपी। तो आप भी इस तरह बहुत ही इजीली चूरमा के लड्डू बना सकते हो और गणपति बापा को भोग लगा सकते हो। ओके, तो आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट भी कीजिए। ओके, तो मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।